कि दोस्तों आज हम activity करेंगे इस activity का नाम है convergence and divergence raise दोस्तों सबसे पहले मैं आपको convergence का मतलब बताता हूँ convergence का मतलब होता है मिलना जो एक point पर आगकर मिलती है उन raise को हम convergence rate होते हैं दोस्तों कुछ ऐसी raise भी होती है जो diverge होती है मतलब एक point से fell जाती है उसको हम बोलते है divergence rate आज हम इस activity की मदद से convergence and divergence rate को जानेंगे तो दोस्तों इस activity को करने के लिए मैंने एक गत्या लिया है और उस गत्ये के अंदर मैंने यहाँ पर एक cut यहाँ पर लगा दिया है आपको यहाँ पर एक cut दिख रहा होगा और दो cuts यहाँ पर मैंने ऐसे लगा गी है दोस्तों इसके अंदर तो हम इसके अंदर एक torch को यूज़ करने वाले हैं और यह torch आपको कहीं से भी local shop से बहुत इजली आपके घर से मिल जाएगी इस torch को हम यूज़ करेंगे और एक mirror यानि एक शीशा उसको हम यूज़ करेंगे और उसके साथ साथ एक मैंने slit बना ली है दोस्तों यह slit मैंने कागचकी बनाई है आप एक comb या कंगा भी यूज़ कर सकते हैं इसकी जगा अगर आप यह नहीं बनाना चाते हैं इसकी अतिरिक दोस्तों जब भी हम convergent और divergent rays की बात करते हैं इसके अंदर हम एक शीशा यानि mirror को यूज़ करने वाले हैं और mirror भी हमारे पास दो परकार के होते हैं एक होता है concave mirror और एक होता है convex mirror तो दोस्तों यहाँ पर हम concave mirror बनाएंगे और concave mirror की मदद से हम लोग convergent rays बनाएंगे और convex mirror की मदद से हम लोग divergent rays बनाएंगे तो चलो दोस्तों आप इस activity को हम शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम convergence ray बनाएंगे मुझे एक शीशा लेना है और यह शीशा एक flexible है आप देखेंगे तो यह थोड़ा मुर जाता है यह flexible mirror है और शीशा है तो आपको यह easily local market से मिल जाएगा किसी भी शीशे की दुगान से तो सबसे पहले मैं यहां पर concave mirror इसका बना लेता हूँ तो इसके अंदर मुझे इसको fit कर लेना है तो आप यहां पर गटा भी ले सकते हैं cardboard भी ले सकते एक फॉर्म खीशेट भी ले सकते हैं और आप एक ऐसा एक instrument बना सकते हैं उसके बाद मेरे पास एक slit है मैं इस slit को यहां पर मैंने कट लगाया है इस कट में लगा लेता हूँ इस तरह से तो अब मुझे यहां पर यह torch के अवशकता पड़ेगी मैं इस torch के आगे से इस cover को हटा देता हूँ ताकि जयदा से जयदा रोशनी इस slit में से पास हो सके हैं और मैं इसको चलाता हूँ और यह देखें आप देख सकते हैं कि यहां पर जयदा से जयदा रोशनी पास हो रही है और यहां से raise जा रही हैं कि जब सारी की सारी जो light के बीम्स हैं वह एक point पर आकर मिले इस point पर उसको हम बोलते हैं तो अब मैं इसके अंदर इस कट के अंदर इस शीशे को लगाँगा तो दोस्तों मैंने यह वला जो शीशा है इसको मैंने ऐसे लगा लिया है यह आप देख सकते हैं तो दोस्तों इसका नाम है कन्वेक्स मिरर तो अब फिर से मैं यह टोर्च ले लेता हूं और इसको मैं ओन करता हूं तो दोस्तों यह आप देख सकते हैं कि यहां से जो लाइट टकराने के बाद डाइवर्ट हो रही है तभी इसका नाम पड़ा डाइवर्जन रेस यहां से आप दे सकते हैं कि सभी की टकराने के बाद डाइवर्ट हो रही है तो दोस्तों इस एक्टिविटी का नाम है डाइवर्जन रेस इस तरह से हम लोग कन्वर्जेंस और डाइवर्जन रेस को स्टड़ी कर सकते हैं इस गतिविदी की मज़त से